हेलो दोस्तों मैं सवरो मलिक आप से भी का टोपिक इस्टड़ में स्वागत करता हूँ दोस्तों रेलवे गुरूप टी का 23 सेप्टेमर फर्स सिप्ट का एक जाम हो चुका है बहुत सारे कोशन्स मुझे मिल गए हैं वो सब कुछ डिसकस करेंगे इस वीडियो में बस आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है अपने सभी दोस्तों के साथ में सेयर करना है और अगर आप अभी तक चैनल के साथ में नहीं जुड़ा है तो नीचे रेड कलगा बटन दबा करके अपने सभी दोस्तों के साथ में सेयर करिएगा और हो सकते हैं लाइक का बटन जरूर दबा दिया करें ठीक है तो यह कोशन तो अभी कई बार और भी पूछ जाएगा तो इसको ध्यान रखेगा और पहले भी कई बार आ चुका है मेत्री यूद अभ्यास किस किस देश के बीच में होता है यह आपका इंडिया और थाइलेंड के बीच में ठीक है इसको ध्यान रखेगा कसेरू दंड में कितनी हड्या होती है तो 33 इसका राइट आंसर हो जाएगा कोबाल्ट की परमानु संख्या पे पुजी गई थी तो यह 27 हो जाएगा राइट आंसर फीपा वर्ल्ड कप में गोल्ड बूट अवार्ड किसको मिला था यह आपका हो जाएगा हैरी केन राइट आंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स आपका देके प्रियोडिक टेबल से बहुत सारे कोशन्स बता रहे हैं बच्चे आ रहे हैं बट कोशन्स नहीं मिल पाएं जैसे मुझे मिलते हैं कोशन्स देखिए कुछ कोशन्स होते हैं जो फर्स सिप्ट के बहुत लेट मिलते हैं फिर वह मैं सेकिंड सिप्ट मे मैं सारे collect करके बता देता हूँ तो third shift की वीडियो देखना बिलकुल ना भूले करें वो आपको थोड़ी late तो मिलती है बट उसमें बहुत कुछ होता है ठीक है यहाँ पर next question है सबसे भारी धातू कौन सी है osmium हो जाएगा इसका right answer यह पहले भी आ चुका है यहाँ पर साई की full form पुछी गए थी तो sport authority of india का right answer हो जाएगा और ध्यान रखेगा यह question आपका यह नहीं कि एक state में यह पूछ लिया सभी जंगे यह पूछा जाएगा एक state में यह पूछा गया तो एक में पूछा गया IMF की full form क्या है international monetary fund इसका right answer हो जाएगा और इसका headquarter भी याद कर लिजे second shift में थर्ड shift में पूछा जा सकता है Washington DC इसका right answer हो जाएगा ठीक है यहाँ पर DC की full form भी पूछ ली जाते है कई बार district of Columbia और कई बार आपको Washington DC ना देखे यहाँ पर America दे दिये जाते है option में तो America की राजदानी Washington DC यह आपको पता ही होगा तो America आपको right answer लगाना है ठीक है बई और यहाँ पर pH value से related questions आये हैं तो वो नहीं पता चला जैसी पता चलते हैं आपको बता दूँगा South Arab की capital यहाँ पर पूछी गए थी ठीक है तो यह हो जाएगा कहीं दिनों से जो note कर रहा हूँ 3rd shift में आपके CEO और आपका जो हो गया Chief Minister यह चीज़े कम पूछी जाती है 3rd shift में 1st और 2nd shift में ज्यादा पूछी जाती है ठीक है तो आप थोड़ा मतलब पढ़ सब कुछ लीजिए और हाँ मैं आपको लगातार पीडिया प्रोवाइड करा रहा हूँ टेलिग्राम पे कल गवर्णर की CM की और सब कुछ 3rd of cost मतलब कोई चार्ज नहीं है उनकी मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ बस डारेक्ट पीडिया प्रोवाइड करा रहा हूँ बहुत सारी पीडिया पे जो मैं ऐसी बनवा के और टेलिग्राम में अप्लोड कर दे रहा हूँ लिंक नीचे डिस्क्रेप्शन बोक्स में अगर आपने जो है नहीं किया तो इसको कर लेना ठीक है भई यहाँ पे है एक संपादा योजना किसके लिए शुरू की गई थी तो यह नेंद्र मोदी जी ने अभी शुरू की थी एंग्रो मरीन के लिए ठीक है तो आप इसको देख लीजेगा नेक्स्ट आपका प्लान्ट रिप्रोड़क्शन से लेटिड कोशन था अब एक्च्वल में कोशन नहीं पता है तो मैं आपको यहाँ पे कुछ बता नहीं सकता जैसे पता चलता है नेक्स्ट में बता दूँगा वर्ल्ड बर्डे कब होता है यह साथ पहले भी आ चुक है 13 ओक्टूबर को इसको ध्यान रखेगा ठीक है राणा परताप सागर डेम कहां पर है यह राजिस्थान में है चंबल नदी के उपर यह कोशन आपका पूछा गया था ठीक है नेक्स्ट आपका कोशन था लास्ट ऑलीमेंट इन प्रियोडिक टेबल देखे लास्ट रर्फर्श्ट दोनों पूछे जाते है तो लास्ट हो जागा आपका यूझा की टीम राइट आंसर हो जाएगा ठीक है और फर्श्ट अगर पूछ जाता है तो हीड्रोजन राइट हो जाएगा ठीक है नेक्स आपका पंजाब के भी CM पूछे गए थे अब अलग-अलग स्टेट में एक पेपर में दोनों नहीं पूछे जा सकते अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग रिजन में एक में कहीं पे केजरिवाल पूछ लिया गया है यानि कि दिल्ली के पंजाब के कौन हो जाएगा कैप्टन अमरिंदर सिंग राइट आंसर हो जाएगा परवासी भारतिय दिवस कब मना जाता है तो नाइन जनवरी को यह आपका नहीं होनी चाहिए क्योंकि वहाँ पर जाके जो टाइम मेनेजमेंट की प्रोब्लम आती है वह आपकी खतम हो सकते सिर्फ ओनलाइन सीबिट टेस्ट लगाएंगे जाद़ जादा 30 CBD टेस्ट है हिंदिंग लिस्ट दोनों में है इसके प्राइज 149 है अगर आप टोपिक स्टडी के स्टुडेंट है सब्सक्राइबर है तो आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा सोरब SPL आपको बर के ठीक है लिंक नीचे डिस्क्रेप्शन बोक्स में अभी आप परचे भी बताऊंगा ठीक है तो यह कुछ चेप्टर है इनको पढ़के जरूर जाएगा अगर यहां पर में मिरर इमेज की बात करूँ तो मोब की यहां पर मिरर इमेज पूछी गई थी तो बहुत ही सिंपल है कभी टाइम की पूछ ली जा रही है कभी लाइट की पूछ ली जा ना है और बी इसके साइड में यह B का पॉर्चन कौन सा यह वाला यह गोल वाला पॉर्चन B के मिरर के पास में तो इधर भी आपको यह पास में ले के आना है ठीक है तो यह पन जाएगा और और aan बी वैसे का स्कुएर करेंगे तो कितना होगा तो कुछ इस तरीकी के कोश्चन्स देखे एक तीज और मैं आपको बता दू जो बच्चे कोश्चन्स याद रख पाते हैं वो इजी कोश्चन्स याद रख पाते हैं ठीक है आपको लगता है कि यह तो बहुत आसान है बत मतलब मेरा मकसद यह होता है कि जादा से जादा कोश्चन्स जो बच्चे बता नहीं पाते हैं उनसे थोड़ा सा आइडिया लेके उस टाइप का कोश्चन्स करा दू ताकि आपको ह hard question का भी थोड़ा idea लग जाए ठीक है easy question कराने का कोई फाइदा भी नहीं होगा क्योंकि easy question कराऊंगा और जो जितने भी channel वाले करा रहे हैं वो तो आप करी लेंगे थोड़ा hard question जितने भी होंगे math math के वो मैं सारे मतलब अपनी तरफ से लेके आता हूँ अगर लेके भी आता हूँ वो पहले पूछ लेता हूँ कि किस type का question आया था ठीक है क्योंकि exact question की detail कोई दे नहीं सकता है क्योंकि अगर आप दे के आएंगे exam तो मुझे बता देना कि आप कितना याद रख पाते हैं तो counting figure का कुछ एक तरह इस type का question था ठीक है तो यह बहुत ही simple होता है अगर इसमें और भी line एक हैस दी जाए ना तो सिर्फ आपको एक ही करना है जो यह तिर्बूज होता है आपका और आपको 2,2 को अलग से plus कर लीजे और एक last में plus करना है आपको यह पूरे बड़े वाला ठीक है तो 9 और 6 कितना हो जागा आपका 15 और प्लस 1 तो 16 आपका right answer हो जाएगा इसका ठीक है और वैसे यह कोशन आपका कहीं बार आ चुक है आप इसका ध्यान लखे 16 है right answer ठीक है और बीच बीच में मैं ट्रीक आपको बताता रहूँगा एक कोशन था आपका when diagram का पती और पतनी एक परिवार के बीच में when diagram बताना था तो तीनों अगर पती पतनी और परिवार के बीच में देखा जाए तो relation है तो यहाँ पे अगर कोई ऐसा diagram आपको बना हुआ दिख रहोगा ऐसा बना हुआ दिख रहोगा ठीक है या फिर ऐसा बना हुआ दिख रहोगा जिसके बीच में मतलब एक भी अगर अलग है तो वो सब हटा देंगे क्योंकि यह तीनों के तीनों एक दूसरे से relation करते हैं कैसे करते हैं पती पतनी एक परिवार का ही पार्ट होते हैं ठीक है और यह दोनों के दोनों परिवार के अंदर आते हैं तो यह वाला कुछ आपका डाइकराम बन जाएगा ठीक है तो वेंट डाइकराम तो आप आसा करते हों कि आप बिल्कुल करके आएंगे क्योंकि बहुत सारे बच्चे लगातार बोल रहे हैं कि जितना आपने लीजनिंग पढ़ाई है उससे बिल्कुल भी बार नहीं है बह से दिवाइड होजएगा यह और यह भी बट यही आपका बीन हो जाएगा तो यही आपका राइट आंसर बन जाएगा ठीक है भई तो असे करता हूं कि इस टाइब के कोशन तौ आप बिल्कुल भी नहीं छोड़ कहेंगेे नेक्स साब कका 23 डिसंबर 1952 को कौन सा दिन था तो मैंने देखे बहुत से बच्चे बोल थे कि मन्त के जो code है वो याद नहीं है तो मन्त के code मैंने आपको telegram में provide करा दिये ठीक है देखें आपको एक ट्रिक याद करनी होगी day month year or leap year day month year or leap year day आपका क्या होगा यह 23 है रख दीजे आपका month, month के लिए code याद करने पड़ेंगे जिसकी pdf मैंने provide करा रखी है कहाँ पर telegram में telegram में देखें बहुत सारी चीज़ा ऐसी होची है जो यहाँ पर मैं बार-बार नहीं explain कर सकता हूँ वहाँ से पीडियाप डाउनलोड करें और देख लीजे वहाँ पर हजारों पीडियाप आपकी उल्डेडी पड़ी है तो यहाँ पर आपको क्या है month के लिए code क्या होए 5 है ठीक है यानि कि December के लिए 5 code यूज होता है यार आपका last के यार लेंगे मतलब 52 तो 52 हो जाएगा और 52 को 4 से डिवाइड करके देखेंगे तो आपका कितना leap year हो जाएगा 13 तो यह 13 आपका leap year हो जाएगा बस इसको आप सभी को plus करके 7 से डिवाइड कर दीजिए जीतना भी reminder आएगा वह यह आपका day हो जाएगा 23 5 और 52 और 13 को plus करेंगे तो 93 हो जाएगा 93 को 7 से डिवाइड करेंगे तो आपका two reminder बचेगा ठीक है two reminder बचेगा तो आपका देख लिए जब मंडे के लिए अगर एक बचता तो मंडे हो जाता तू बचता तू बचता तो Tuesday हो जाएगा right answer तो आशा करता हूं कि इस टाइप क और कुछ जूते वाला बनाया कुछ जूते सफेद हैं यहाँ पर आपने सबसे पहले जो बनाया जूते वाला बनाया ठीक है जूते कुछ जूते सफेद है ठीक है और उसके बाद क्या है सभी सफेद नीले है तो सभी के सभी सफेद जो है वो नीले हो जाएगे आपके इस इस तो हो सकते हैं, बट सभी जूते नीले कब होंगे, जब जूते के उपर को नीले वाला पूरा complete वेंड डाइग्राम होगा, तो यह तो भट जाएगा, कुछ जूते नीले, हाँ, यह कुछ वाला हो जाएगा, condition क्योंकि कुछ वाला इसलिए हो जाएगा क्योंकि सफेद का कुछ portion इसमें जूतेओं में है ठीक है कुछ वाला और जब सभी के सभी सफेद नीले हैं तो इसका मतलब कुछ ना थोड़े बहुत जूते तो नीले भी होंगे ठीक है तो ये कुछ वाली condition और होते तो यह कारिया दस दिन पहले समाप्त हो जाता पर आना में कितने व्यक्ति काम पर थे देखें यहां पर बहुत ही सिंपल सा कोशन बनने वाला है यहां पर मान लीजिए आपने पहले एक्स आदमी थे ठीक है एक्स नंबर ओप मैं थे और उन्होंने इस काम को साट दि ठीक है और इस टोटल वर्क को अब यहां पर बोला कि 8 आदमी अगर और बढ़ा दी जाए तो यह 10 दिन पहले कंप्लेट हो जाएगा ठीक है तो इसका मतलब एक्स आदमी थे पहले और हमने 8 और बढ़ा दिये तो कितने दिन पहले कर ले लें 10 दिन पहले 60 दिन में उड़त कर लिजे कितना जगा 60X यहां पर कितना जगा 50X प्लस 400 ठीक है एक्स वालों को एक साड में लाएंगे तो कितना बचेगा 10X और इधर कितना बच जाएगा आपका 400 तो X की वैल्यू कितनी आगे 400 डिवाड़ बे 10 तो X की वैल्यू आपके आगे 40 ठीक है तो इसका मतलब पह पहले किसी कारिया को 60 दिन में कर लिया तो इसका मतलब वो टोटल कारिया कितना होगा तो हमने माल लिया X आदमी ने 60 दिन में कर लिया वो कारिया तो टोटल कारिया यह होगा अभी इस कारिया को यह 8 आदमी बढ़ा के करा रहे हैं इसका मतलब X पलस 8 हुए कितने दिन में क चार्ज दिन में, तो ये दोनों हम equal करके लिख लेंगे ना, क्योंकि work तो अभी भी उतना ही है ठीक है, आदमी बढ़ा के कम दिन में करा रहे हैं, work तो उतना ही है तो ये एक दूसरे के equal लख लेंगे, पूरी equation आप solve कर लेंगे, तो answer कितना हैगा, 40 आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है और देखे, दोस्तों, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, बीच में, क्योंकि आप साथ end तक नहीं देखते हैं, PDF download कर सकते हैं, अभी मैं और भी study search करके, जोइन कर लीजे, ठीक है चलिए, math के मैं chapter बता देता हूँ math के chapter में आपके time and work साथ अच्छे खासे questions पूछे गए हैं, बट मुझे पता नहीं चले, एक दो question है, वो मैं आपको बता दूँ आपको बता दूँ गा, pipe and system से आपके questions आए हैं, profit and loss, hcf, lcm, probability आपका हो गया, percentage हो गया, board mass हो गया, mensuration हो गया, pie chart हो गया, pie chart का भी question नहीं पता चला है, जैसे ही पता चलता है, वो मैं आपको कराऊंगा, और यही concept आपका हुआ था, ALP technician में start, यानि कि सुरू-सुरू में आपका pie chart और D.I. से कोई question नहीं था, बट जैसे जैसे धीरे-धीरे 15-20 दिन का exam हुआ, उसके बाद आपका pie chart और आपका D.I. वाले chapter आने, start हो गया तो अगर आज pie chart वाला question आया है, मुझे नहीं पता चला है, अभी तक कैसा question था, जैसे ही पता चलेगा, मैं समझाऊंगा भी और उस type की question भी कराऊंगा, और अगर आया है, तो इसका मतलब आगे continue रहेगा, ठीक है, तो चलिए, question देख लेते हैं, timer work का है, A और B किसी काम को 20 दिन में कर लेते हैं, यहाँ पर कुछ नाम थे, वो नाम मुझे नहीं पता है, मैंने A और B माल ले हैं, ठीक है, यानि कि कुछ भी माल लीजिए, Anju, Manju, कोई भी दो नाम थे, और यहाँ पर A उसी काम को 36 दिन में कर लेता है, यहाँ पर पूचा कि B उसे कितने दिन में करेगा, बी इस काम को, टोटल काम को कितने दिन में करेगा, तो बहुत ही सिंपल है, यह इसे 20 दिन में कर लेता है, दोनों मिलके और यह 36, दोनों का एलसम लीजिए 180 आगया, 180 को 20 से डिवाइड करेंगे, तो यह दोनों मिलके एक दिन में 9 यूनिट वर करते हैं, तो 180 को, ठीक है, यहाँ पर हम क्या निकाल लेंगा, बी का वरक निकालेंगे, बहुत दोनों मिलके तो 9 यूनिट करते हैं, और एक मिलके, यानि कि A अकेला 5 यूनिट करते हैं, तो B का वरक कितना होगा, B एक दिन में 4 यूनिट करेगा, तो 180 को 4 से डिवाइड कर देंगे, तो कितना देगा 45 यही आपका राइट अंसर हो जाएगा, ठीक है, HCF यहाँ पर पूचा गया था, 4, 12 और 112 का, मैंने क्या बताए आपको HCF निकालना है, कुछ भी नहीं सोचना है, जैसे आप LCM निकालते हैं, उसी तरीके से आप निकालना है स्टार्ट कर दीजिए, बस, ठीक है, आपने इसको 4 से डिवाइड करा सभी को, तो 4 से यह भी हो गया, यह भी हो गया, यह हो गया, आपका 28 टाइम, यह 3 टाइम और यह 1 टाइम चला जाएगा, अब यह देखे, किसी common number से cut हो सकते हैं, तीनों, नहीं हो सकते हैं तो आपका 4 है, एची अप हो गया, तो इससे simple कुछ नहीं होगा, मुझे नहीं लगता है, इससे simple कोई trick होगी आपके पास, ठीक है, अगर है तो आप मुझे बता दीचेगा, नेक्स्ट आपका देखे, एक था यह बोर्ड मास का आपका question, कुछ इस तरीकी से solve करना था, देखे, इस type की question को देखके, आप ड़िएगा मत बिल्कुल भी, क्योंकि बहुत ही आसान होते हैं, बोर्ड मास का कहते हैं, सबसे पहले bracket को solve करो, bracket यहाँ पर हम इसको solve कर लेते हैं, देखे, 8 को 4 से divide करें, कितना हैगा, 2, 2 दुनी 4, 4 में से एक जाएगा, 3, 3 और 3, 6, यहाँ पर यह पूरा का पूरा solve होके, 6 आ गया है, ठीक है, यहाँ पर फिर कहते हैं, ओफ वाली multiply, ओफ वाली multiply का मतलब है, यहाँ तो 4 दुनी 28, 28 minus 6 डारेक्ट भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, 22, but मैंन भी इसको लिखा है, इसी तरीके से, फिर यहाँ पर क्या है, 5 minus 2 और यहाँ पर हो जाएगा, आपका 16, ठीक है, तो यह क्या होगा, आपका, यह minus में, आप यह मत सोचीगा कि यह माइनस में माइनस में यह ब्रेकेट रटेगा तो आपका माइनस रट जाएगा तो यह पर पलस हो जाएगा तो यह क्या होगा इसमें से माइनस करा 22-22 की दो में करी तो कितना होगा 44-44 में से 5 माइनस करेंगे और 16 को पलस कर देंगे था कि B का कितना से आ रहें तो बहुत इजी सा कोशन है 80 दोनों का प्लस करिए क्योंकि दोनों की income का सम कितना है 87 है तो दोनों का ratio प्लस करिए 87 को डिवाइड कर दीजे 3 से और किसका पुछा है क्लेक्ट करने की कोशिस करूँगा ठीक है और प्लीज आर वीडियो को like share करते रहा करें थोड़ा सा motivation सा motivate करते रहा करें पूरा दिन वीडियो बनाते रहा है तो आपके लिए बस जाते जाता लाइक करेंगे तो यही सब कुछ हो जाता है और अपने सभी दोस्तों के साथ में share करते रहेगा अगर आपने अभी तक test series नहीं खरीदी है तो test series को जरूर खरीद लीजेगा क्योंकि test series से आपके direct कहीं questions पूछे जा रहे हैं और आपकी practice तो बहुत अच्छे से हुई जाएगी और यह mobile पे भी आप दे सकते हैं desktop अगर laptop और या desktop है आपके पास तो उस पर बि वीडिया प्लेनी है मिलता नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए take care